नमस्कार दोस्तों, स्वागत है अपनी YouTube channel top trending GK में। दोस्तों आज जो आपके 17 जनवरी को Railway NTPC का एग्जाम हुआ है दोनों पारी में, तो इस वीडियो में देखने वाले हैं प्रथम पारी में पूछे गए 40 में से 38 जीके के सवाल, साथ ही साथ सेकंड शिफ्ट में पूछे गए 40 में से 37 एग्जैक्ट हुबहू सवाल, टोटल मिलाकर यहाँ पर 75 सवाल एक्स्ट्रा फैक्ट सहित कवर करने वाले हैं। आज भी बहुत से सवाल एक्स्ट्रा फैक्ट से पूछे गए हैं, तो बने रहेगा वीडियो के एंड तक। सबसे पहले अपन देखने वाले हैं 17 जनवरी सेकंड शिफ्ट में पूछे गए सवाल, उसके बाद देखेंगे प्रथम पारी में पूछे गए सवाल। इसकी pdf आपको जल्दी हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। जिन भी कैंडिडेट ने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, क्लिक करके जरूर ज्वाइन कर लेना है। तो देख लेते हैं सेकंड शिफ्ट में पूछे गए जीके के क्वेश्चंस। और दोस्तों साथ ही साथ जिन भी कैंडिडेट का आज एग्जाम था, तो टोटल यहाँ पर 37 जो जीके के सवाल है सेकंड शिफ्ट, कमेंट करके बताना है इसमें से आपके कितने करेक्ट हो रहे थे। और इन सभी कैंडिडेट का बहुत बहुत धन्यवाद जिन्होंने रियल और ऑथेंटिक सवाल है वो टेलीग्राम पर सेंड किए हैं। आप भी अपने शिफ्ट में पूछे गए सवाल सेंड कर सकते हो, इसके लिए आपको टेलीग्राम से जुड़ना होगा। सवाल कंटिन्यू करें उससे पहले मैं आपको बता दूं, जिन भी कैंडिडेट का भी एनटीपीसी का एग्जाम होना है या फिर आने वाले रेलवे ग्रुप डी का एग्जाम देने जा रहे हैं, तो आप डेली एक मॉक टेस्ट ज़रूर अटेम्प्ट कीजिएगा। यहाँ से आपके लगातार प्रैक्टिस से पता चल जाए कि आपको अब कितना और बूस्ट करना है। तो इसके लिए यहाँ पर नव वर्ष पर टेक्स्ट बुक आपके लिए लेके आया है एक धमाकेदार ऑफर। आपको मिल रहे हैं दो सौ निन्यानवे रुपये में एक साल की वैलिडिटी के साथ 100 प्लस एग्जाम्स के। अभी जो आपके एनटीपीसी के एग्जाम चल रहे हैं उसके स्मृति आधारित टेस्ट भी वहाँ पर अवेलेबल हो चुके हैं। तो यहाँ से एक आपको और अच्छा आइडिया मिल जाएगा कि आपके कितने सवाल करेक्ट हो सकते हैं आपके एनटीपीसी एग्जाम में। तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। इसमें भी यदि आप टीटीजी के कूपन कोड अप्लाई करोगे तो आपको एक्स्ट्रा और तीस रुपये का डिस्काउंट मिल जाएगा। और यहाँ पर आपकी ग्रुप डी के 170 प्लस टेस्ट है, एनटीपीसी के 162 टेस्ट हैं। बाकी यहाँ पर एक क्रैश कोर्स भी लाया गया है जो स्पेशली एनटीपीसी एग्जाम को देखते हुए, वो मात्र तीन सौ उनचास रुपये में है। इसमें भी टीटीजी के कूपन कोड से आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। सभी के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स में पिन कर दी गई है। देखिएगा आपके सामने जो पहला सवाल है, पचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व है, ये कहाँ पर है? तो ये है आपके मध्य प्रदेश में। तो मध्य प्रदेश में सतपुड़ा रेंज में स्थित है पचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व। और इसे बायोस्फीयर रिजर्व कैटेगरी में कब शामिल किया गया है? तो इसे यूनेस्को ने 2009 में बायोस्फीयर रिजर्व नामित किया था। अगला सवाल देखिएगा, लोक नियोजन के विषय में अवसर की क्षमता किस आर्टिकल में वर्णित है? तो ये रिपीट हुआ सवाल एनटीपीसी में। लोक नियोजन के विषय में अवसर की क्षमता आर्टिकल 16 हो जाएगा और इसके अंतर्गत कोई भी राज्य है उसके अधीन किसी पद पर नियोजन या नियुक्ति से संबंधित विषयों में सभी नागरिकों के लिए अवसर की क्षमता होगी। अब मैं आपको बता देता हूं जो आपके क्षमता के आर्टिकल हैं 14 से 18 तक। तो आर्टिकल 14 कहता है विधि के समक्ष समानता। आर्टिकल 15 अनुच्छेद 15 धर्म, मूल वंश, जाति, लिंग या जन्म स्थान के आधार पर कोई भी विभेद नहीं होगा। आर्टिकल 16 कहता है लोक नियोजन के विषय में जो आज पूछा गया है, 17 और 18 काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम में आते हैं। तो आर्टिकल 17 है अस्पष्टता का अंत, 18 है उपाधियों का अंत, जो टाइटल है वो नहीं होना चाहिए।
और फिर यहाँ पर बहुत बार पूछा जाता है, ये भी आपको पता होना चाहिए, समता और समानता का 14 से 18, स्वतंत्रता का 19 से 22, शोषण के विरुद्ध अधिकार 23 से 24 है, जो अधिकार यहाँ पर बता रहा हूँ, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार 25 से 28, और फिर यहाँ पर संस्कृति और शिक्षा संबंधित आर्टिकल 29 और 30 हो जाएंगे, और संवैधानिक उपचारों का अधिकार है आर्टिकल 32। तो ये तो आपके हो जाएंगे मौलिक अधिकार। और इसमें एक पहले संपत्ति का अधिकार भी था जो कि 1978 में 44वें संविधान संशोधन के द्वारा इसे आर्टिकल 301 के अंतर्गत अब मौलिक अधिकार से हटाकर विधिक अधिकार के रूप में परिवर्तित कर दिया गया है। अब देखिए एग्जाम में पूछा हुआ सवाल है दिल्ली पुलिस में, जो आर्टिकल 19 से संबंधित है, इसमें भी अलग अलग भाग है, तो ये ज़रूर भाग याद करके जाना। दिल्ली पुलिस में आया था जो आर्टिकल 19 डी से पूछा गया था, पूरे देश में आने जाने की आज़ादी है। आर्टिकल 19 ए है बोलने की आज़ादी, बी है सभा की आज़ादी, आर्टिकल 19 सी है संघ बनाने की आज़ादी, और फिर ई है पूरे देश में बसने या फिर रहने की आज़ादी। आर्टिकल 19 जी तो एफ कोई भी व्यापार एवं जीविका की आज़ादी हो जाएगी। और आर्टिकल पहले 19 एफ भी था जो कि संपत्ति का अधिकार था, वो 44वें संविधान के द्वारा संशोधन के द्वारा 1978 के तहत हटा दिया गया है। अगला सवाल देखिएगा, अमेजन एवं ब्लू ओरिजिन के सीईओ कौन है? तो अमेजन और ब्लू ओरिजिन है, इन दोनों के ही चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं जेफ बेजोस। अन्य जितनी भी इंपॉर्टेंट कंपनियां हैं उनके सीईओ जरूर देख के जाना, एग्जाम में आ रहा है। एप्पल के टिम कुक हैं, माइक्रोसॉफ्ट के हैं सत्या नडेला, एडोबी के हैं शांतनु नारायण, सैमसंग के हैं तीन सीईओ है, किम की नाम है, किम ह्यून सुक है, कोहो डोंग जिन है। नोकिया के हैं पेखा लुंदमार्क और गूगल के या फिर जो अल्फ़ाबेट दोनों के ही है सुंदर पिचई हैं। यूआईडीआई के हैं श्री पंकज कुमार, फ्लिपकार्ट के हैं कल्याण कृष्णमूर्ति, फेसबुक के हैं मार्क जुकरबर्ग हैं, यूट्यूब के हैं सुजैन वोजस्की। अगला सवाल देखिएगा, गूगल का संस्थापक भी यहाँ पर पूछ लिया गया है, तो लैरी पेज और सर्जी बिन हो जाएंगे गूगल के फाउंडर हैं। स्थापना जो संस्थापक फाउंडेड कब हुआ है गूगल, तो उन्नीस सौ अट्ठानवे में हुआ है सितंबर में। लाल बहादुर शास्त्री की समाधि का क्या नाम है? तो विजय घाट है वो लाल बहादुर शास्त्री की समाधि स्थल। ये कहाँ पर है? नई दिल्ली में है। अन्य जितने भी महापुरुषों का समाधि स्थल है जरूर देख लेना। यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ एक बार, शांति वन है जवाहरलाल नेहरू जी का, शक्ति स्थल इंदिरा गांधी, समता स्थल जगजीवन राम का, वीरभूमि राजीव गांधी, किसान घाट चौधरी चरण सिंह, राजघाट है महात्मा गांधी का, अभय घाट है मोरारजी देसाई का, महाप्रयाण घाट डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का समाधि स्थल, नारायण घाट है वो गुलजारी लाल नंदा के समाधि स्थल को कहते हैं, चैत्य भूमि है भीमराव अंबेडकर जी की। अगला सवाल देखिएगा, स्टोमक जो अमाशय है उसमें कौन सा एसिड होता है? तो ये हाइड्रोक्लोरिक एसिड हो जाएगा अमाशय में। अक्टूबर 2020 तक खेल मंत्री वर्तमान में कौन है? तो minister of youth affairs and sport हो जाएंगे किरण रिजिजू। अगला सवाल देखिएगा यहाँ पर, India the future is now पुस्तक के ऑथर कौन है? कल मैंने बताया था, कल आपके सवाल आया था, शशि थरूर की एक बुक्स थी।
कल आपकी ये वाली बुक से आया था why I am a Hindu, उसमें मैंने शशि थरूर की जितनी भी बुक्स हैं वो बताई थी। आज यहाँ पर ये बता पूछ लिया है कि India the future is now पुस्तक के लेखक कौन है, यहाँ पर मैंने बताया भी था, तो इसका आंसर हो जाएगा शशि थरूर। और जितने भी इंपॉर्टेंट ऑथर हैं उनकी बुक्स की pdf आप टेलीग्राम पर देख सकते हो। आज मैंने फिर उसको पिन कर दिया, ज़रूर देख लेना, यहाँ से सवाल बार बार पूछे जा रहे हैं। बाकी शशि थरूर की अन्य पुस्तकें जैसे द हिंदू वे हो गया और पैराडॉक्सिकल प्राइम मिनिस्टर है, इंपॉर्टेंट है, why I am a Hindu and era of darkness बहुत बार पूछा जाता है, इंडिया शास्त्र और India the future is now हो गया, बुकलेस इन बगदाद है, द फाइव डॉलर स्माइल है, पैक्स इंडिका है, रियोट है, India from midnight to millennium है, शो बिजनेस, ये सभी शशि थरूर के द्वारा लिखित पुस्तकें हो जाएगी। 2020 से 2018 तक कितने परसेंटेज बाघों को शिकारियों या फिर करंट लगने से मर गए हैं, तो अवैध शिकार के द्वारा कितने परसेंटेज बाघों की टाइगर्स की मौत हो गई है 2012 से 2018 तक, तो ये आपका आंसर हो जाएगा 31.5 परसेंटेज। काफ़ी टफ सवाल था। राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण एनटीसीए के द्वारा जारी आंकड़ों के मुताबिक 2012 और 2018 के मध्य 656 बाघों की मौत हुई है। टोटल 656 बाघों की जो मौत हुई है उसमें से 207 जो टाइगर की मौत हुई है वो शिकारियों या फिर करंट लगने से हुई है। इनमें से शिकार करने से, अवैध शिकार करने से 207 बाघों की मौत हुई है 656 में से। तो इसके अकॉर्डिंग परसेंटेज आपके पूछा गया था 31.5 परसेंटेज करेक्ट करना था। अभी के डाटा के अकॉर्डिंग 2019 के डाटा के अकॉर्डिंग टोटल कितने टाइगर हैं इंडिया में, 2967 टाइगर हैं। एसएससी 2020 में आया हुआ सवाल है। और सबसे ज़्यादा टाइगर है इसमें मध्य प्रदेश में है 526 टाइगर। कौन सा राज्य आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग ईडब्ल्यूएस के लिए 10 परसेंटेज आरक्षण लागू करने वाला पहला राज्य बन गया है? तो गुजरात राज्य है, जो इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन, जो आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग हैं उनके लिए 10 परसेंटेज आरक्षण लागू करने वाला प्रथम राज्य गुजरात है। वो आर्टिकल से पूछा जा सकता है आने वाले शिफ्ट के लिए, तो आर्टिकल 103वां संविधान संशोधन है। इसके तहत कौन से संविधान संशोधन के तहत, 103वें संविधान संशोधन के तहत आर्टिकल 16 में संशोधन करके सार्वजनिक रोजगार में आर्थिक रूप से पिछड़े वर्ग से कमजोर वर्ग के लिए 10 परसेंटेज आरक्षण की व्यवस्था की गई है। नेक्स्ट देखिए एफ ए ओ की फुल फॉर्म, तो फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन हो जाएगा। इसकी स्थापना हुई थी 1945 में, हेडक्वार्टर रोम इटली में है और ये यूएन का एक एजेंसी हो जाएगी। कंप्यूटर के केस मेमोरी कहाँ स्थित रहती है? तो ये सीपीयू में रहती है। एक तरीके से जो कैश मेमोरी रहती है कंप्यूटर में वो सीपीयू में स्थित रहती है, जो कि फास्टेस्ट मेमोरी है कंप्यूटर की। कैश मेमोरी एग्जाम में आता है ये सवाल भी। अगला सवाल देखा गया यहाँ पर कौन सा फ्लूइड जो द्रव है वो छोटी आंत से वसा को कैरी करता है? तो ये आपके फ्लूइड हो जाएगा लसिका, लिम्फ हो जाएगा, जो छोटी आंत से वसा को बाहर निकालता है, लिम्फ करेक्ट है, जिसमें श्वेत रक्त कणिकाएं पाई जाती हैं। अगला सवाल देखिएगा यहाँ पर 1911 से पहले भारत की राजधानी क्या थी? तो यहाँ पर पूछा गया था कि सत्रह तिहत्तर से लेकर 1911 तक भारत की राजधानी क्या रही है? तो ये हो जाएगा आपके कलकत्ता भारत की राजधानी थी 1911 तक। उसके बाद दिल्ली यहाँ पर स्थानांतरित कर दी गई है जो, और दिल्ली राजधानी स्थानांतरित करने की जो घोषणा की थी वो एनटीपीसी में आया था, वो जॉर्ज पंचम ने की थी। दिल्ली को राजधानी बनाने को 11 दिसंबर 1911 को दिल्ली दरबार में घोषणा की गई थी। और फिर जो आधिकारिक रूप से उद्घाटन हुआ था दिल्ली की राजधानी का वो 13 फरवरी 1931 को, उस समय वायसराय थे वो लॉर्ड इरविन ने नई दिल्ली को राजधानी के तौर पर उद्घाटन किया था। नेक्स्ट वन देखिएगा यहाँ पर सवाल नंबर 15, प्रथम लोकसभा चुनाव कब हुए थे? तो प्रथम लोकसभा इलेक्शन हुए थे उन्नीस सौ इक्यावन बावन में। तो ये फर्स्ट इलेक्शन हुए हैं लोकसभा की, 25 अक्टूबर 1951 से 21 फरवरी उन्नीस सौ बावन तक हुए थे। और भारत के पहले आम चुनाव के बाद 17 अप्रैल उन्नीस सौ बावन को प्रथम लोकसभा का गठन हुआ था। और इसके गठन के बाद जो पहला सत्र हुआ है लोकसभा का शुरू वो 13 मई उन्नीस सौ बावन को हुआ था। टोटल कितनी सीट पर ये इलेक्शन हुआ था प्रथम लोकसभा चुनाव में? तो ये हुआ था टोटल चार सौ नवासी सीटों पर इलेक्शन हुआ था, जिसमें आईएनसी को आई थी तीन सौ चौंसठ सीट, सेकंड पार्टी जो आईएनसी के बाद है वो सीपीआई सोलह सीट। बाबर ने इब्राहिम लोदी को कब हराया था? तो ये जो बाबर का पहला युद्ध था पानीपत का युद्ध, तो फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत में बाबर ने इब्राहिम लोदी को हरा दिया था 21 अप्रैल 1526 को। और उसके बाद जो बाबर का युद्ध हुआ था वो कौन सा था? तो ये हो जाएगा आपके खानवा का युद्ध। पानीपत के युद्ध के बाद बाबर ने खानवा का युद्ध, उसके बाद चंदेरी का युद्ध, उसके बाद घाघरा का युद्ध किया था। तो खानवा का युद्ध में बाबर और किन के मध्य हुआ था? राणा सांगा के मध्य हुआ था, जो कि खानवा भरतपुर राजस्थान में है। ये 16 मार्च 1527 को हुआ था। फिर चंदेरी का युद्ध हुआ था 1528 को बाबर और फिर मेदिनी राय के मध्य हुआ था। और लास्ट जो बाबर का युद्ध यहाँ पर घाघरा का युद्ध हुआ था 6 मई 1529 को बाबर और अफगान जो मोहम्मद लोदी के मध्य। आईपीबीएस की फुल फॉर्म आपको पूछी है, आईपीबीईएस की फुल फॉर्म क्या होगी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपकी inter governmental science policy platform on biodiversity and ecosystem services हो जाएगा, जो 2012 में आईपीबीएस की स्थापना हुई है, हेडक्वार्टर बॉन जर्मनी में है। संयुक्त राष्ट्र महासभा की सत्तरवीं बैठक में सतत विकास के लिए 2030 एजेंडा को अपनाया गया, जिसमें कितने सतत विकास लक्ष्य शामिल किए गए हैं? तो एजेंडा 2030 है जो संयुक्त राष्ट्र महासभा के द्वारा अपनाया गया था, उसमें जो सतत विकास लक्ष्य तय किए गए थे वो टोटल 17 सतत विकास लक्ष्य उसमें शामिल किए गए थे। एजेंडा 2030 में जो सितंबर 2015 में घोषणा हुई थी संयुक्त राष्ट्र महासभा की सत्तरवीं बैठक में, इसके तहत 17 लक्ष्य तथा एक सौ उनहत्तर उपलक्ष्य निर्धारित किए गए थे, जो कि 2016 से 2030 की अवधि तक प्राप्त करना था। यहाँ पर आप देख सकते हो 17 एस जो गोल कौन से हैं, नो पॉवर्टी हो गया, zero hunger, good health and well being है, क्वालिटी एजुकेशन, जेंडर इक्वलिटी, ये सभी आपके सत्रह टारगेट हैं। अगला सवाल, ये अस्पष्ट सवाल है, आप कमेंट करके बताना एग्जैक्ट क्या सवाल पूछा गया था। एक इस प्रकार से था कि भूगर्भिक विकास का अध्ययन है वो किस ब्रांच में क्या कहलाता है, ये ऑप्शन भी बता रहे स्टूडेंट। तो एग्जैक्ट क्या सवाल था जिन भी कैंडिडेट का सेकंड शिफ्ट में आज एग्जाम था जरूर बता देना। अगला सवाल देखिए यहाँ पर, आईलैश जो पलकें हैं उसको वॉश करने के लिए, धोने के लिए कौन सा अम्ल प्रयोग होता है? तो ये बोरिक एसिड करेक्ट हो जाएगा। प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना किससे संबंधित है? तो ये युवाओं को कौशल प्रशिक्षण प्रदान करेगी, उपलब्ध कराएगी। 2020 तक जब स्टार्ट हुई तो उसमें टारगेट रखा गया था और उद्देश्य ऐसे लोगों को रोजगार, बेरोजगार के लिए ये प्रशिक्षण, कौशल प्रशिक्षण उपलब्ध कराएगी, रोजगार मुहैया कराएगी जो कि कम पढ़े लिखे हो और बीच में स्कूल छोड़ चुके हो। तो ये प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना जो 15 जुलाई 2015 को स्किल डेवलपमेंट एंड एंटरप्रेन्योरशिप मंत्रालय के द्वारा शुरू की गई थी। अगला सवाल देखिएगा, ओएनजीसी कंपनी किस क्षेत्र से संबंधित है? तो ये हो जाएगा इसकी full form oil and natural gas corporation. Comment करके बताना इसमें क्या ऑप्शन दिए गए थे। तो ये गैस और ऑयल से संबंधित क्षेत्र से संबंधित हो जाएगी, जिसमें प्राकृतिक गैस, पेट्रोलियम है, एलएनजी हो गई और लुब्रिकेंट है, पेट्रोकेमिकल है, इलेक्ट्रिसिटी है, ये उत्पाद बनाने के लिए। वाघा बॉर्डर कहाँ स्थित है सभी को पता होना चाहिए। पंजाब में आपके राज्य के ऑप्शन दिए गए थे तो पंजाब करेक्ट हो जाएगी। ये अमृतसर के पास में ही है, तीस बत्तीस किलोमीटर। और अटारी बॉर्डर भी वाघा के पास में, अमृतसर पंजाब में है। मुनाबाओ बॉर्डर पूछ रहे जो भारत पाकिस्तान की प्रमुख बॉर्डर की बात कर रहा हूँ, तो ये बाड़मेर राजस्थान में है मुनाबाओ बॉर्डर। लोंगेवाला बॉर्डर है ये आपके जैसलमेर राजस्थान में है। और गंदा सिंह वाला बॉर्डर है ये पंजाब पाकिस्तान की साइड में है। अगला सवाल देखिएगा यहाँ पर, विश्व में दाल उत्पादन में भारत का हिस्सा कितना परसेंटेज है? तो आपको पता होना चाहिए विश्व में सबसे ज़्यादा दाल का प्रोडक्शन है वो भारत करता है, जो कि टोटल ग्लोबली हिस्से का 25 परसेंटेज उत्पादन दालों का भारत में होता है। और अगला सवाल यहाँ पर, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में साक्षरता दर किस राज्य की सर्वाधिक है? तो भारत में केरला की साक्षरता दर केरल राज्य की सबसे अधिक है, चौरानवे परसेंटेज है। सबसे कम बिहार की है। भारत की साक्षरता दर है कितनी? तो चौहत्तर पॉइंट जीरो चार। इससे पहले एनटीपीसी में आया हुआ सवाल है, फीमेल की कितनी साक्षरता दर है वो पैंसठ पॉइंट छियालीस है, मेल की हो जाएगी बयासी पॉइंट चौदह परसेंटेज। अगला सवाल देखिए यहाँ पर, लॉयड्स रिपोर्ट 2019 के अकॉर्डिंग टॉप 30 वैश्विक कंटेनर पोर्ट में शामिल होने वाला भारत का एकमात्र पोर्ट्स बंदरगाह कौन सा हो जाएगा? तो टॉप 30 वैश्विक कंटेनर पोर्ट में शामिल होने वाला भारत का एकमात्र बंदरगाह है ये लॉयड्स रिपोर्ट 2019 के अकॉर्डिंग जेएनपीटी यानी जवाहरलाल नेहरू पोर्ट हो जाएगा, जो कि इससे पहले न्हावा शेवा पोर्ट के रूप में भी जाना जाता था। और ये शीर्ष 30 वैश्विक कंटेनर बंदरगाहों में से सूचीबद्ध होने वाला भारत का एकमात्र बंदरगाह हो जाएगा। और ये सबसे बड़ा कंटेनर पोर्ट है भारत का, नवी मुंबई के रायगढ़ जिले के मुंबई के पूर्व में स्थित है ये।
गुब्बारों में भरी जाने वाली सबसे हल्की गैस कौन सी है? तो गुब्बारों में भरी जाने वाली हल्की गैस हीलियम हो जाएगी। अब देखिए हीलियम से भी हल्की गैस कौन सी होती है? तो सबसे हल्की वैसे हाइड्रोजन होती है। इन कैंडिडेट का नाम मिस हो गया है तो इनका भी धन्यवाद। अगला सवाल, किसमें एक्टिव सेल होता है? तो ये एग्जैक्ट किस प्रकार से दिया गया था? ये एम एस एक्सेल से सवाल था, डीप लाइन करके भी उसमें कुछ क्वेश्चन में इंक्लूड किया गया था लैंग्वेज में। तो एक्टिव सेल की बात करें तो सेल तो एम एस एक्सेल स्प्रेडशीट में होता है। नेक्स्ट देखिएगा, डॉक्टर बीवी लाल के नेतृत्व में हस्तिनापुर पुरातात्विक स्थल का उत्खनन कब किया गया था? तो डॉक्टर बीवी लाल के नेतृत्व में इसका उत्खनन स्टार्ट हुआ था 1950 और बावन में, तो 1950 हो जाएगा। यूपी मेरठ में है ये हस्तिनापुर पुरातात्विक स्थल। इनसेट वन बी सैटेलाइट उपग्रह लॉन्च कब हुआ था? ईयर इसमें पूछा था तो उन्नीस सौ तिरासी में हुआ था। इनसेट वन बी उपग्रह लॉन्च हुआ था। रॉकेट का नाम है space shuttle challenger S T S आठ या फिर पाम डी हो जाएगा। तो ये उन्नीस सौ तिरासी में लॉन्च हुआ था। और बात करूं मैं यहाँ पर जी सेट थर्टी की, तो ये अभी जनवरी 2020 में लॉन्च हुआ है। जी सेट थर्टी है टेली कम्युनिकेशन सैटेलाइट। 2018 में कॉफ़ी उत्पादन में अग्रणी राज्य कौन सा है? तो सबसे ज़्यादा कॉफ़ी होती है कर्नाटक में, उसके बाद केरल में होती है। चाय की बात करें तो सबसे ज़्यादा टी प्रोड्यूसर स्टेट हो जाएगा असम। असहयोग और खिलाफत आंदोलन कब हुए थे? तो उसमें वैसे इनकी डेट अलग अलग है, ईयर अलग अलग हैं, लेकिन 1920 ऑप्शन में दिया गया था दोनों ही केस में, क्योंकि जो खिलाफत आंदोलन है ये 1919 से 1921 तक चला था, तो ये 1920 हो जाएगा। और असहयोग आंदोलन की शुरुआत है ये 5 सितंबर 1920 को हुआ था महात्मा गांधी जी के द्वारा। खिलाफत आंदोलन है ये मोहम्मद अली और शौकत अली बंधुओं ने मार्च 1919 में शुरुआत की थी, तो जनवरी 1921 तक ये चला था। अगला सवाल देखिएगा यहाँ पर, समुद्री जल सतह का औसत तापमान कितना होता है? तो समुद्री जल सतह का जो एवरेज टेम्परेचर रहता है ये कुछ 16.9 डिग्री सेंटीग्रेड या फिर कह सकते हो आप राउंड में 17 डिग्री सेंटीग्रेड, यदि फॉरेनहाइट में था तो 62.6 डिग्री फॉरेनहाइट हो जाएगा। रिटायरमेंट के बाद मिलने वाली सैलरी क्या कहलाती थी? पेंशन हो जाएगी। शरिया कानून किस धर्म से संबंधित है? तो इस्लाम धर्म का है शरिया कानून। एक आपके इस टाइप से सवाल था, क्लीन इंडिया मिशन का उद्देश्य क्या है? तो ये जो स्ट्रीट गलियां हैं, सड़कें हैं, शहरों और ग्रामीण क्षेत्रों को साफ करने के लिए एक राष्ट्रव्यापी अभियान हो जाएगा। हेल्थ का था स्वच्छ भारत अभियान है क्लीन इंडिया मिशन, शुरुआत 2 अक्टूबर 2014 को। मंत्रालय है ministry of housing and urban affair, शहरी विकास मंत्रालय है। योजना का नारा था इसका एक कदम स्वच्छता की ओर। अगला सवाल देखिए, अंतिम सवाल इस शिफ्ट का, यूएसए भारत को रूस से एस चार सौ मिसाइल खरीदने से मना कर रहा है, धमकी दे रहा है कि रशिया से एस चार सौ मत खरीदो, तो उसके स्थान पर वो कौन सी अमेरिका में निर्मित मिसाइल है, अमेरिका मूल की मिसाइल को ऑफर कर रहा है भारत को खरीदने के लिए, तो वो हो जाएगी आपके Patriot PAC three, Patriot P S C three missile है, वो अमेरिका सेल कर रहा है भारत को, और ये एस चार सौ मिसाइल खरीदने की धमकी दे रहा है कि यूएस से रशिया से मत खरीदो। और वैसे यहाँ पर मैं बात करूँ एस चार सौ मिसाइल की, तो ये पंद्रह अक्टूबर दो हज़ार सोलह को ब्रिक्स शिखर सम्मेलन के दौरान भारत और रशिया ने पाँच एस चार सौ रेजिमेंट की आपूर्ति के लिए एक आईजीए किया है, अंतर सरकारी समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। तो पैट्रियट पैक थ्री हो जाएगा जो यूएसए के द्वारा। और इस टाइप से एक रीजनिंग का था, तो ये आप देख सकते हो टोटल आपकी सेकंड शिफ्ट में पूछे गए जीके के सवाल हो गए हैं। अब देख लेते हैं प्रथम पारी में पूछे गए सभी जीके के सवाल। वैसे इसका अलग से वीडियो आ गया था, प्रथम शिफ्ट का डिटेल वीडियो आप देख सकते हो जिन भी कैंडिडेट नहीं देखा है, बाकी इसमें भी अपन कवर कर लेंगे। तो इन सभी कैंडिडेट का बहुत बहुत धन्यवाद जिन्होंने रियल और ऑथेंटिक सवाल है वो टेलीग्राम पर सेंड किए हैं प्रथम पारी के। देखिएगा पहला सवाल, कोलकाता में फोर्ट विलियम किस गांव के स्थान पर बनाया गया था? ये हो जाएगा आपके गोविंदपुर गांव के स्थान पर, जो हुगली नदी के पूर्वी किनारे पर बसा हुआ एक किला है, फोर्ट विलियम है। ये विलियम तृतीय जो इंग्लैंड के राजा हैं इनके नाम पर बनाया गया था सोलह सौ छियानवे में। और ये जो आपकी गोविंदपुर गांव है ये पहले कलकत्ता, जो कलकत्ता की स्थापना हुई है उससे पहले तीन गांव थे, कालीकट, गोविंदपुर और सूतानूती। और इन पर जमींदारी अधिकार हासिल किया था सोलह सौ अट्ठानवे में ईस्ट इंडिया कंपनी ने, और इन तीनों गांवों को कोलकाता के रूप में विकसित कर दिया। अगला सवाल देखिए, हड़प्पा की खुदाई के समय पुरातात्विक विभाग के महानिदेशक कौन थे? तो हड़प्पा की खुदाई हुई थी दोस्तों 1921 में दयाराम साहनी के द्वारा, और उस समय पुरातात्विक सर्वेक्षण के महानिदेशक थे हुबर्ट मार्शल थे। और सवाल में बाद में कंफर्म किया तो ये पूछा गया था कि 1944 में जो आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया है उनके महानिदेशक कौन थे? तो ये हो जाएंगे आपके मार्टिमर व्हीलर, आपको करेक्ट करना था। और हड़प्पा का उत्खनन दयाराम साहनी ने 1921 में किया है। यहाँ पर अनगार और बैलगाड़ी के साक्ष्य मिले हैं। और नेक्स्ट वन देखिएगा यहाँ पर मोहनजोदड़ो की खोज किसने की थी? तो 1922 में राखाल दास बनर्जी ने की थी। सिंधु घाटी सभ्यता के स्थल से आज तीन सवाल पूछे गए हैं, प्रत्येक शिफ्ट में पूछा जा रहा है। आर्कियोलॉजिकल साइट से सवाल जरूर देख के जाना। मोहनजोदड़ो कहाँ पर? ये पाकिस्तान में है, पंजाब प्रांत के लरकाना जिले में सिंधु नदी के तट पर स्थित है। और यहाँ से किसके साक्ष्य मिले हैं? नर्तकी के मिले हैं जो कांस्य मूर्ति है, स्नानगार के मिले हैं, कपास के टुकड़े के मिले हैं, घोड़े के दांत के साक्ष्य हैं वो मोहनजोदड़ो से मिले हैं। नेक्स्ट वन देखिएगा यहाँ पर राष्ट्रपति को भारतीय संविधान के किस आर्टिकल के तहत क्षमादान की शक्ति प्राप्त है? तो आर्टिकल बहत्तर इसका करेक्ट हो जाएगा। और पूछ ले राज्यपाल के केस में ये आर्टिकल एक सौ इकसठ हो जाएगा। नेक्स्ट वन देखिए G S L V mark three का निकनेम आपको पूछा है तो इनके दो निकनेम हैं। ऑप्शन में आपके फैट बॉय था, बाहुबली नहीं था, तो ये फैट बॉय करेक्ट करना था। बाकी इसको बाहुबली भी कहा जाता है। Nickname G S L V mark three यानी geo synchronous satellite launch vehicle mark three. और इसका प्रयोग है वो दो बार, एक तो केयर में हुआ है जो crew module atmosphere re entry experiment किया गया है गगनयान से पहले, और एक चंद्रयान टू में किया गया है। नेक्स्ट वन यहाँ पर सवाल नंबर छः प्रथम पारी का यूनाइटेड नेशंस यूनिवर्सिटी कहाँ पर है? तो टोक्यो जापान में है। अगला सवाल देखिए, संयुक्त राष्ट्र द्वारा हेल्थ से संबंधित कौन सा संगठन है? तो ये विश्व स्वास्थ्य संगठन है। स्थापना सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को हुई थी, जेनेवा स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर है। किस स्वीडिश टेनिस खिलाड़ी ने पांच लगातार ग्रैंड स्लैम यूएस ओपन जीते हैं? तो ये स्वीडिश खिलाड़ी हो जाएंगे रोजर फेडरर हैं। पांच कंजिक्यूटिव लगातार ग्रैंड स्लैम जो यूएस ओपन की बात हो रही है वो जीते हैं रोजर फेडरर ने दो हज़ार चार, पाँच, छः, सात, आठ, पाँच लगातार।
विंबलडन पांच लगातार पूछ रहे हैं तो वो भी रोजर फेडरर हो जाएंगे। साथ ही साथ यहाँ पर बॉग हैं, इन्होंने भी उन्नीस सौ छिहत्तर से उन्नीस सौ अस्सी तक पांच लगातार विंबलडन जीते हैं। सबसे ज़्यादा ग्रैंड स्लैम विजेता आने वाले शिफ्ट में जरूर सवाल बनेगा, सबसे ज़्यादा ग्रैंड स्लैम विजेता हैं वो टेनिस प्लेयर है रोजर फेडरर और अभी राफेल नडाल भी दोनों ही हैं, बीस टाइटल इनके नाम में है। नोवाक जोकोविच है सत्रह और बात है स्पेन से, नोवाक जोकोविच है सर्बिया से, क्योंकि क्योंकि यहाँ से सवाल पूछे जाते हैं। बाकी ग्रैंड स्लैम दो हज़ार बीस में जो फ्रेंच ओपन हुआ है राफेल नडाल ने जीता है, यूएस ओपन है डोमिनिक थीम ने, ऑस्ट्रेलियन ओपन है नोवाक जोकोविच ने जीता है। महिला ग्रैंड स्लैम फ्रेंच ओपन है इगा स्विटेक ने, यूएस ओपन है Naomi Osaka, Australia Open Sofia Kenin ने। प्रथम महिला लोकसभा स्पीकर है तो मीरा कुमार हो जाएगी और सुमित्रा महाजन सेकेंड है। मीरा कुमार दो हज़ार नौ से चौदह और महाजन यहाँ पर चौदह से उन्नीस है। प्रथम लोकसभा स्पीकर हैं वो गणेश वासुदेव मावलंकर है। आप कमेंट करके बताइएगा प्रथम, प्रथम तो हो गया, अभी वर्तमान में लोकसभा स्पीकर कितने नंबर के हैं और कौन है, मतलब कौन सी लोकसभा है और लोकसभा स्पीकर कौन है। नेक्स्ट में देखिए, शरद अरविंद बोबड़े से पहले छियालीस में chief justice of India supreme court के मुख्य न्यायाधीश कौन थे? इससे पहले सैंतालीसवें से पहले तो रंजन गोगोई थे। वर्तमान में सैंतालीसवें हैं chief justice Sharad Arvind Bobde. National highway चौवालीस कहाँ से कहाँ तक है? तो नेशनल हाईवे चौवालीस है, ये श्रीनगर से लेकर कन्याकुमारी तक है, तीन हज़ार सात सौ पैंतालीस किलोमीटर इसकी लेंथ है। भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? तो ये भी एन एच चौवालीस हो जाएगा। इससे पहले इसे एन एच सात के नाम से जाना जाता था, तो ये सबसे लंबा है। सबसे शॉर्टेस्ट पूछ लें, छोटा पूछ लें तो ये आपके नाइन्टी नौ सौ छियासठ बी हो जाएगा। इसका पहले नाम था सैंतालीस ए। अगला सवाल, मोतियों का शहर किस सिटी को कहा जाता है? हैदराबाद को निजाम का शहर और मोतिया को शहर के नाम से जाना जाता है। राउरकेला, दुर्गापुरा और भिलाई इनमें से किसके प्लांट है? तो ये इस्पात के हो जाएंगे, स्टील के प्लांट हैं। और भिलाई इस्पात कारखाना छत्तीसगढ़ में है, दुर्गापुर की बात करें तो पश्चिम बंगाल में है और फिर राउरकेला की बात करें तो उड़ीसा में हो जाएगा। भिलाई है ये किसकी सहायता से है? यू डबल एस आर की सहायता से स्थापित हुआ था। नेक्स्ट यहाँ पर बात करूँ बोकारो की, ये झारखंड में है, इसको इस्पात वाला है, ये आपके पश्चिम बंगाल में है। अगला सवाल देखिए, गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले परिवारों की महिला सदस्यों के लिए रियासती एलपीजी कनेक्शन उपलब्ध कराने के लिए कौन सी योजना चलाई जा रही है? तो प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना से सवाल आया है, जिसकी शुरुआत एक मई दो हज़ार सोलह को यूपी के बलिया से हुई है। और ये योजना किस मंत्रालय के द्वारा कार्यान्वयन किया जा रहा है? तो पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस मंत्रालय के द्वारा इस योजना का कार्यान्वयन किया जा रहा है। अगला सवाल देखिए, स्टार्टअप इंडिया पहल किस मंत्रालय के द्वारा संचालित है? तो ministry of commerce and industry के द्वारा संचालित योजना है और ये लाल किले से घोषणा हुई थी पंद्रह अगस्त दो हज़ार पंद्रह को नरेंद्र मोदी के भाषण के द्वारा। कौन सा विद्युत उपकरण विद्युत प्रवाह के ताप प्रभाव के सिद्धांत पर काम नहीं करता है? तो ये कौन सा आपकी विद्युत उपकरण हो जाएगा जो कि इलेक्ट्रिक करंट का जो हीटिंग इफेक्ट है उस पर काम नहीं करता है? तो फैन, पंखा हो जाएगा। बाकी सभी इलेक्ट्रिक आयरन जो प्रेस है, हीटर है और ये बल्ब वगैरह ये सारे जो हीटिंग इफेक्ट है इलेक्ट्रिक करंट का उस पर काम करते हैं। एक बहुत बार एग्जाम पूछा जाता है कि इलेक्ट्रिक फ्यूज है ये किस सिद्धांत पर काम करता है, ये भी हीटिंग इफेक्ट पर काम करता है, तापीय प्रभाव पर विद्युत धारा की। प्रथम रोबोट जिसे मानव का दर्जा दिया गया है, मतलब जिनको नागरिकता दी गई वो सोफिया हो जाएगा। और किन की नागरिकता मिली है इनको? सऊदी अरब की सिटीजनशिप दी गई है 2017 में। सोफिया रोबोट हो जाएगा जो प्रथम मानव का नागरिकता दी गई है। और भारत का जो रश्मि रोबोट है ये दुनिया का पहला रोबोट है जो हिंदी भाषी और भारत की पहली यथार्थवादी लिप सिंकिंग ह्यूमनॉइड रोबोट हो जाएगा। वैसे भारत का प्रथम ह्यूमनॉइड रोबोट कौन सा है? मानव। अगला सवाल देखिएगा यहाँ पर, फलों का स्वाद किस शर्करा के कारण मीठा होता है? तो फ्रक्टोज करेक्ट हो जाएगा। चंद्रयान टू कहाँ से लॉन्च हुआ था? तो चंद्रयान टू है ये लॉन्च हुआ था Satish Dhawan space centre second launch pad जो श्री हरिकोटा नेलोर जिला आंध्र प्रदेश से। लॉन्च डेट मतलब ये हुआ था 22 जुलाई 2019 को लॉन्च। रॉकेट है G S L V mark three M one. Bombay में रेतवाड़ी राजस्व व्यवस्था कब शुरू हुई थी? तो रेतवाड़ी राजस्व व्यवस्था है ये मद्रास के तत्कालीन गवर्नर थॉमस मुनरो ने 1820 में प्रारंभ की थी। रेतवाड़ी मतलब जो रेत का मतलब हो जाता है किसान, और इसमें किसानों को ही भूमि के मालिकाना हक है, पूरा अधिकार दे दिया गया था। स्थायी बंदोबस्त परमानेंट सेटलमेंट की बात करूं तो सत्रह सौ तिरानवे में लॉर्ड कॉर्नवालिस ने की थी बंगाल, बिहार, उड़ीसा में। इजारेदारी प्रथा है सत्रह सौ बहत्तर में वॉरेन हेस्टिंग्स के द्वारा। गिफिन गुड्स हैं जो वस्तुएं हैं उनसे रिलेटेड एक सवाल पूछा गया था, तो इसमें उल्टा नियम लागू हो जाता है जो डिमांड का नियम है, मतलब ये मांग का नियम लागू नहीं होता है। मतलब ये हो गया कि वस्तु की कीमत बढ़ने पर उसकी मांग और बढ़ जाती है, वस्तु की कीमत बढ़ने पर वैसे डिमांड कम होनी चाहिए, लेकिन यहाँ पर उल्टा हो रहा है, गिफिन गुड्स कहलाती है और कीमत कम होगी तो मांग फिर घट जाएगी, बढ़नी चाहिए कम रेट पे तो ज़्यादा खरीदेंगे, लेकिन गिफिन गुड उल्टा। ऐसा यूनिट ऑफ इलेक्ट्रिक करंट है विद्युत धारा की, ऐसा यूनिट एम्पियर, इजी सवाल। वोल्ट मीटर किसको मापता है? ये भी इजी था, ये आपकी पोटेंशियल डिफरेंस है, विभवांतर विभव को मापता है, आविष्कारक और स्टेट ने किया था और समानांतर क्रम में कनेक्ट रहता है। Junction of north south and east west corridor, तो north south east west corridor है जो एक योजना है, ऑनगोइंग हाईवे प्रोजेक्ट है, सात हज़ार एक सौ बयालीस किलोमीटर का है। इसमें जो जंक्शन रहता है ये वाला जो आपस में इंटरसेक्ट करता है ये झांसी में यूपी हो जाएगा। अगला सवाल देखिएगा यहाँ पर, कार्गो सेवा किससे संबंधित है? तो ये जो भी माल है जैसे विमान है, जहाज है, ट्रेन है, ट्रक है, इनके द्वारा माल या उत्पाद को परिवहन करना कार्गो कहलाता है। लाल सागर और भूमध्य सागर से कौन कनेक्ट करता है? कल सवाल मैंने बताया था, कल था कि स्वेज नहर की कब खोला गया था, आज पूछ रहा है, उसमें मैंने बताया कि वो लाल सागर और भूमध्य सागर को जोड़ता है, तो स्वेज नहर यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। Which of the following is not craft site of Harappa?
तो इसमें एक ऑप्शन बालाकोट का था जो करेक्ट हो जाएगा, हड़प्पा साइट नहीं है। बाकी कौन सी आप देख सकते हो, मोहनजोदड़ो है, सनूदड़ो है, ये रंगपुर कोट दीजिए, ये सभी हड़प्पा साइट हो जाएगी। लोथल, कालीबंगा, सुरकोटड़ा, धोलावीरा। भारत की नवीन पर्वत जो वलित पर्वत श्रृंखला पूछा है कि भारत की वलित पर्वत श्रृंखला कौन सी, तो हिमालय हो जाएगी। बाकी अन्य वलित भी है, यूराल रॉकी पर्वत, एंडीज पर्वत है, हिमालय अल्पास है, ये भी वलित में आ जाएंगे। कौन सा सर्च इंजन नहीं है, तो कौन सा में आपके ऑप्शन इंस्टाग्राम दिया गया था, करेक्ट हो जाए। कौन से हैं, तो Google, Yahoo, Bing, Baidu, AOL, ask dot com, Yandex, ये सभी सर्च इंजन हैं। किनके द्वारा इंटरनेट से डाटा ट्रांसफ़र किया जा सकता है, तो ईमेल से आप डाटा ट्रांसफ़र कर सकते हो, इंटरनेट से बात हो रही है। प्लास्टर ऑफ पेरिस के बारे में क्या सही नहीं है, तो प्लास्टर ऑफ पेरिस के बारे में एक तो इसका कलर सफ़ेद होता है, सही है। खिलौने बनाने में काम आता है, ये भी सही है। मूर्ति हो गया, खिलौने हैं इत्यादि बनाने में काम आता है। हड्डी जोड़ने में जो प्लास्टर कास्ट है उसके बनाने में भी सहायक है। एक जो भी चौथा ऑप्शन था वो आपको करेक्ट करना था। प्लास्टर ऑफ पेरिस का फॉर्मूला एक C S O four dot half H two O. Kolkata में परमाणु ऊर्जा विभाग का कौन सा अनुसंधान केंद्र नहीं है, ये भी ऑप्शन पर आधारित है। वैसे बात करूँ उसमें एक ये ऑप्शन दिया गया था वी ई सी सी, तो वेरिएबल एनर्जी साइक्लोट्रॉन सेंटर आपको पता होना चाहिए, कोलकाता में स्थित है। Raja Raman centre for advance technology है, तो ये इंदौर एमपी में है। जनसंख्या वृद्धि दर है, ये सिद्धांत किसने दिया था? जनसंख्या वृद्धि दर सिद्धांत है, ये माल्थस का जनसंख्या वृद्धि सिद्धांत हो गया, तो माल्थस ऑप्शन में था वहाँ पर, बाद में स्टूडेंट बताया, तो ये आपकी करेक्ट हो जाएगा माल्थस। और जनसंख्या के दोगुनी होने की अवधि को माल्थस ने इस सिद्धांत में 25 वर्ष है वो बताया था। कृष्ण की सोने और बहुमूल्य पत्थरों से अंकित जो पेंटिंग है वो किस चित्र शैली में निर्मित है, तो ये आपके तंजावुर पेंटिंग करेक्ट आंसर हो जाएगा। यूनेस्को के मानव और बायोस्फीयर रिजर्व प्रोग्राम में शामिल ग्यारहवां बायोस्फीयर रिजर्व कौन सा है, तो एम ए बी, यूनेस्को की जो एम ए बी कार्यक्रम प्रोग्राम है उसमें शामिल भारत के टोटल जो बारह अभी बायोस्फीयर रिजर्व हैं, ग्यारहवां आपको पूछा है तो ये कंचनजंगा बायोस्फीयर रिजर्व हो जाएगा सिक्किम में। और वैसे बात करूं भारत में टोटल है कितने जैवमंडल रिजर्व बायोस्फीयर रिजर्व है, तो भारत में वर्तमान में अट्ठारह जैवमंडल रिजर्व हैं। और जैवमंडल रिजर्व कार्यक्रम की शुरुआत भारत में उन्नीस सौ छियासी में हुई थी और इसके तहत स्थापित पहला जो बायोस्फीयर रिजर्व था वो नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व था। भारत में क्षेत्रफल के अनुसार सबसे बड़ा बायोस्फीयर रिजर्व हो जाएगा गुजरात में, और जो कच्छ का रण है, कच्छ का रण बायोस्फीयर रिजर्व है। और बात करूं मैं मैन एंड बायोस्फीयर रिजर्व कार्यक्रम की, तो इसके अंतर्गत टोटल बारह भारत के बायोस्फीयर रिजर्व शामिल हैं। बारहवां कौन सा है? ग्यारहवां तो कंचनजंगा है, बारहवां है पन्ना बायोस्फीयर रिजर्व जो कि नवंबर दो हज़ार बीस में इंक्लूड किया गया था। अगला सवाल देखिएगा यहाँ पर, कौन सा जंगली पौधा है जिनके नुकीले कांटों को छूने से खुजली शुरू हो जाती है, तो ये नेटल करेक्ट हो जाएगा। इसमें रोम जैसे पतले कांटे हो जाने वाले फॉर्मिक एसिड होता है जिसकी वजह से जलने लग जाते हैं, जलाने वाले हिस्टामाइन होता है, तो फॉर्मिक एसिड हिस्टामाइन के कारण यहाँ पर सूजक सूजान आ जाता है और पीड़ादायक रहता है ये नेटल पौधा।
उच्च सरकारी पदों पर आसीन व्यक्तियों के द्वारा किए जा रहे भ्रष्टाचार की शिकायतें सुनने एवं उस पर कार्रवाई करने हेतु किस पद का सृजन हुआ है? लोकपाल का सृजन हुआ है। प्रथम लोकपाल वर्तमान में कौन है? पिनाकी चंद्र घोष हैं, 19 मार्च 2019 से। और वैसे बात करें लोकपाल और लोकायुक्त एक्ट है ये पास हुआ था 2013 में। तो इस टाइप से आज आपकी प्रथम और द्वितीय पारी में पूछे गए लगभग 75, 80 में से 75 एग्जैक्ट है। इतने सवाल आपने यूट्यूब पर कहीं पर भी नहीं देखे होंगे, तो इस बात पर लाइक करते हुए वीडियो को एंड करना। धन्यवाद।